तो ISL Season 8 का मैच नंबर सेवन होने जा रहा है North East United FC versus Kerala Blaster FC. शाम साढ़े सात बजे से फतोर्डा स्टेडियम पर यह मैच भाई स्टार्ट हो जाएगा। आप अगर लाइव देखना चाहते हो तो आपको टीवी में स्टार स्पोर्ट्स नेटवर्क फॉलो करना पड़ेगा। साथ साथ आप अगर ऑनलाइन देखना चाहते हो तो आपको डिज्नी प्लस हॉटस्टार और जियो टीवी पर मिल जाएगा। तो नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी और केरला ब्लास्टर एफसी दोनों ही इस सीजन में अपना सेकंड मैच खेलने जा रहा है और दोनों को ही भाई बराबरी का हार मिला है अपने फर्स्ट मैच पे। नॉर्थ ईस्ट यूनाइटेड एफसी को चार दो से बेंगलुरु एफसी ने हराया था, दूसरी तरफ एटीके मोहन बागान ने चार दो से केरला ब्लास्टर एफसी को हराया। लेकिन दोनों ही टीम अपने पहले मैच के इस हार को भुलाकर एक जीत के साथ अपना मोमेंटम पकड़ने की कोशिश करेगा। और इसके बाद चलिए हम दोनों टीमों का फॉर्म गाइड देख लेते हैं। सबसे पहले अगर नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की मैं बात करूं तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी अपने लास्ट पांच मैचों में से दो दफ़ा जीत हासिल किया है, दो दफ़ा हारा है और एक मैच ड्रॉ किया है और लास्ट सीजन का सेमीफाइनल भी यहाँ पर भाई इंक्लूड है। तो खालिद जमील इस चीज़ को और भी ज़्यादा इंप्रूव करना चाहेगा इस मैच पे एक बड़ा जीत हासिल करने के बाद। और इसके बाद अगर मैं केरला ब्लास्टर एफसी की बात करूं तो भाई केरला ब्लास्टर एफसी का रिसेंट फॉर्म बहुत ही ख़राब है। लास्ट नौ ISL मैच में एक बार भी इन्होंने जीत हासिल नहीं किया, यानी कि विनलेस रहा है। चार मैच इन्होंने ड्रॉ किया था और पांच मैच इन्होंने हारा था ISL की अगर मैं बात करूं। लास्ट टाइम शायद डुरान कप में एक जीत हासिल किया था, जो कि ISL का मैच नहीं था, लेकिन डुरान कप में शायद इनको एक जीत मिला था। इसके अलावा ISL में टोटल लास्ट नौ मैचों में इन्होंने अपने जीत दर्ज नहीं किया है, तो उनके ऊपर भाई बहुत ही ज़्यादा यहाँ पर प्रेशर रहने वाला है। और इसके बाद चलिए हम लोग देख लेते हैं दोनों टीमों के हेड टू हेड। अभी तक भाई ये दोनों टीम एक दूसरे के विरुद्ध चौदह मैच खेल चुका है। चौदह मैचों में से पांच मैच केरला ब्लास्टर एफसी ने जीता है, चार मैच नॉर्थ यूनाइटेड एफसी ने जीता है और पांच मैच ड्रॉ हुआ है। लेकिन अगर लास्ट पांच मैच देखा जाए इन दोनों के बीच तो भाई हाईलैंडर्स कभी भी हारा नहीं है। चार मैच इन्होंने ड्रॉ किया है इनके खिलाफ और एक मैच जीता है, तो हाईलैंडर्स का भाई अभी पलड़ा थोड़ा भारी है यहाँ पर। और इसके बाद चलिए हम दोनों टीमों का स्टेक्स देख लेते हैं। सबसे पहले नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की बात किया जाए तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी भाई लास्ट सीजन बहुत ही अच्छा किया था खालिद जमील के अंडर, और हम लोग सोचे थे कि अच्छा शुरुआत होगा इस टीम का बेंगलुरु एफसी के खिलाफ, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ है भाई। कॉन्विंसिंगली उनको भाई चार गोल कॉन्सीड करना पड़ा है अपने पहले ही मैच पर। तो आप लोग देख सकते हो जो लास्ट मैच इनका था भाई, वहाँ पर फुल्ली इंडियन बैकलाइन आपको देखने को मिला था, ऑल इंडियन बैक फोर आपको नजर आया था। बहुत ही ब्रेव का काम किया था यहाँ पर खालिद जामिल, क्योंकि इंडियन बैकलाइन के साथ जाना एक बहुत ही ज़्यादा रिस्की माना जाता है इस गेम में। और इनके पास भाई पैट्रिक फ्लोरमैन भी मौजूद था, लेकिन उनको लाइनअप में शामिल नहीं किया गया था। एक ओन गोल भी भाई आया था, शायद मसूद शरीफ ने लगाया था। तो उन सभी चीज़ों को भाई भुलाना चाहेगा और एक अच्छा सेटअप के साथ, एक अच्छा बैकलाइन के साथ इस मैच पे कंटिन्यू करेगा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी। यहाँ पर तो थोड़ा काम करना ही पड़ेगा, थोड़ा तो चेंज करना ही पड़ेगा खालिद जामिल को।
उसके बाद अगर मैं मिडफील्ड की बात करूँ तो मिडफील्ड में भाई खसा कमारा और हनन संतना थोड़ा बहुत हमें डल दिखा था इस मैच पे बेंगलुरु एफसी के खिलाफ, तो उनको और भी ज़्यादा चौकन्ना रहना पड़ेगा। और इन दोनों के साथ साथ भाई लालरिनमाविया राल्टे और सेना सिंह को और भी ज़्यादा आगे आना पड़ेगा और भी ज़्यादा उनको साहस दिखाना पड़ेगा, क्योंकि देसन ब्रॉन और मैथियास ये दोनों अच्छा कर रहा है अफ्रोन में, उनको और भी ज़्यादा अगर सपोर्ट मिल जाता है मिडफील्ड से तो वो कमाल का परफॉर्मेंस कर सकता है और भी ज़्यादा स्कोर कर सकता है। तो मिडफील्ड को और भी ज़्यादा सख्त होना पड़ेगा। थोड़ा डिसेंट सा परफॉर्मेंस था हरनन संटन और खसा खमारा का लास्ट मैच पे, तो उसको इंप्रूव करना ही पड़ेगा अगर इस मैच पे आपको जीतना है तो। और इसके बाद भाई मेरे हिसाब से केरला ब्लास्टर एफसी उतना ज़्यादा सेटल्ड नहीं है जैसे कि बेंगलुरु एफसी मौजूद था, तो यहाँ पर कहीं ना कहीं चांस तो और अपॉर्चुनिटी तो मिलेगा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को, और उन सभी को भाई भुनाना पड़ेगा। अगर वो ठीक तरीके से भाई अपने चांस को अपॉर्चुनिटी को ग्राब करता है तो कहीं ना कहीं उनके पास जीत आ सकता है। बेंगलुरु एफसी बहुत ही टफ टीम था, लेकिन केरला ब्लास्टर एफसी उतना ज़्यादा सेटल नहीं है, जो कि एक यहाँ पर एडवांटेज हो सकता है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के लिए। और इसके बाद अगर मैं केरला ब्लास्टर एफसी की बात करूँ तो न्यू लुक केरला ब्लास्टर एफसी के लिए भाई पहला मैच बहुत ही टफ रहा है। हालांकि उन्होंने दो गोल लगाया है, बहुत सारा पॉजिटिव चीज़ भी भाई वहाँ पर हमें देखने को मिला है। जैसे कि अगर मैं उरुग्वेन मिडफील्डर एड्रियन लूना की बात करूँ तो भाई उन्होंने बहुत ही अच्छी तरीके से अपने फ्लो को मेंटेन करके रखा था थ्रू आउट द गेम और एक एसिस्ट भी प्रोवाइड किया था, लेकिन उनको थोड़ा सपोर्ट की ज़रूरत है। लैक ऑफ सपोर्ट के चलते भाई उनका जो परफॉर्मेंस वो थोड़ा डाउन गया था, तो यहाँ पर इंडियन खिलाड़ी को और भी ज़्यादा स्टेप अप करना पड़ेगा। उसके बाद अगर मैं साहल अब्दुल समद को देखूँ तो भाई वो अपना एबिलिटी दिखा रहा है धीरे धीरे। हालांकि इस मैच पे भाई राहुल केपी नज़र नहीं आएगा आपको, क्योंकि उन्होंने इंजरी पिक किया था, जिसके चलते चार या पाँच हफ्ते उनको बाहर रहना पड़ेगा, इस तरीके का अपडेट आया है। तो बहुत ही बड़ा ब्लो है यहाँ पर। और साहल अब्दुल समद भाई स्कोर किया था, आपको बताए तो ये खिलाड़ी बहुत ही वाइटल होगा इस मैच के लिए। अगर ठीक ठाक उनको बॉल प्रोवाइड किया जाता है तो अपना एबिलिटी शो करेगा ही करेगा। और अल्वारो वास्क्वेज जो कि भाई एक बड़ा स्ट्राइकर माना जा रहा था, बहुत ही बड़ा बज था उनको लेकर, लेकिन लास्ट मैच पे वो दिखा नहीं है अप फ्रंट में इनके तरफ से। हालांकि जॉर्ज परेरा डायज ने अपना एबिलिटी दिखाया है, उन्होंने गोल किया है, लेकिन उनको और भी ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पर करना पड़ेगा, तभी भाई केरला ब्लास्टर्स एफसी के लिए कुछ फ़ायदेमंद साबित होगा। और इसके बाद हेड कोच वुकोमानोविक को भाई बहुत ही अच्छी तरीके से अपने बैक लाइन को रखना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारा मिस्टेक हमें देखने को मिला था लास्ट मैच पे। बहुत ही डिसेंट सा एक बैक लाइन नज़र आया था, मार्को लेस्कोविक के साथ सेंटर बैक पोजीशन पर भाई विजय मौजूद था, लेकिन बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस रहा है। उसके बाद खबरा, जैसल कार्नेरो, इन सभी को भाई और भी ज़्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी से इस मैच पे परफॉर्म करना पड़ेगा, ताकि कम से कम गोलों कॉन्सीड करे। हाँ, नया टीम है, नया लुक है, तो थोड़ा प्रॉब्लम हो सकता है, लेकिन भाई आपको खेलना है, आगे बढ़ना है। अगर आप लगातार हारते ही जाओगे तो आपके लिए अच्छा नहीं रहेगा, आप प्ले ऑफ में क्वालिफाई नहीं कर पाओगे। और सबसे बड़ा कंसर्न बात है कि भाई राहुल केपी को कौन रिप्लेस करेगा, क्योंकि राहुल केपी बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस डाला था। जितना टाइम वो भाई मैच में मौजूद था केरला ब्लास्टर्स एफसी का पलड़ा भारी दिखाई दिया था हमें, और उन्होंने जो साहल अब्दुल समद ने गोल लगाया था उसको असिस्ट भी किया था। तो यहाँ पर भाई बहुत ही वाइटल खिलाड़ी था राहुल के भी, लेकिन वो भाई अनअवेलेबल रहेगा। तो चार विदेशी खिलाड़ी जो रहेगा भाई यहाँ पर उनके ऊपर बहुत ही बड़ा दरमदार रहेगा कि वो अच्छा चांस क्रिएट करे, अच्छा फिनिश करे। तो बहुत ही टफ होने वाला है यहाँ पर केरला ब्लास्टर्स एफसी के लिए, लेकिन Football मैच है भाई, कुछ भी हो सकता है। यहाँ पर कुछ भी हम लोग प्रिडिक्ट नहीं कर सकते हैं, लेकिन फिर भी प्रिडिक्शन दूंगा मैं आपको, हाँ दूंगा। केरला ब्लास्टर्स एफसी को और भी ज़्यादा चौकन्ना होकर खेलना ही पड़ेगा इस मैच पे। और इसके बाद चलिए हम दोनों टीमों के लाइनअप के बारे में बात कर लेते हैं। दोनों टीमों को एक ठीक ठाक लाइनअप पिक करना पड़ेगा, तभी इस मैच पे वो जीत हासिल कर सकता है। बहुत ही वाइटल चीज़ है लाइनअप इस मैच पे दोनों टीमों के लिए ही। अगर मैं नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की बात करूँ तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का फॉर्मेशन फोर थ्री थ्री रहने वाला है। Subhashish Roy Chowdhury as a goalkeeper रहेगा। उसके बाद बैक लाइन पर थोड़ा चेंज करना पड़ेगा। प्रभात लाकरा, जस्टिन जॉर्ज, हरनन संटना और इनके साथ भाई टोंडोनबा, ये भाई बैक लाइन पर रहेगा तो अच्छा रहेगा, या हरनन संटना के जगह आप पैट्रिक को यूज कर सकते हो। तो एक बहुत ही बड़ा चेंज यहाँ पर करना पड़ेगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ मिडफील्ड की तो यहाँ पर भाई खस्सा कमारा, फेडरिको गल्लेगो और सहना सिंह, इन तीनों को रखना पड़ेगा। अगर फेडरिको गल्लेगो फिट है तो अच्छा है, उनको यूज कीजिए, नहीं तो आपके पास मैथ्यूज का ऑप्शन ऑलरेडी मौजूद है। उसके बाद वीपी स्वेर और लालुन फेला, विलियम्स लालुन फेला, ये दोनों बहुत ही वाइटल पॉइंट रहने वाला है इस मैच पे। खास करके वीपी स्वेर बहुत ही तगड़ा परफॉर्मेंस किया था लास्ट मैच पे, उन्होंने शायद दो ही असिस्ट किया था, दोनों का दोनों ही असिस्ट इनके पास ही आया था। और देसन ब्रॉन ये भाई एज स्ट्राइकर काम करेगी यहाँ पर, बहुत ही तगड़ा और दिख रहा है। थोड़ा उनको सेल्फिश कम होना पड़ेगा, बहुत ही ज़्यादा सेल्फिश हो रहा है, थोड़ा उनको वो चीज़ कंट्रोल करना पड़ेगा। अगर वो ठीक ठाक कर लेता है तो उनके लिए भाई अच्छा रहेगा। इसके बाद अगर मैं केरला ब्लास्टर्स एफसी की बात करूँ तो इनका गोलकीपर भाई अल्बिनो गोम्जी रहने वाला है। हाँ, बैक लाइन पर थोड़ा सख्त होना पड़ेगा। लाइनअप ठीक ठाक ही था, लेकिन और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट के साथ और भी ज़्यादा चौकन्ना रहना पड़ेगा इनको। संदीप सिंह रहेगा, उसके बाद एना सेपोविक रहेगा, अब्दुल हक्कू और जैसल कार्नेरो, ये तीनों के भाई यहाँ पर चांस हमें ज़्यादा दिख रहा है इंडियन खिलाड़ी की अगर मैं बात करूँ, क्योंकि हरमनजोत खबरा लास्ट मैच में उतना ज़्यादा प्रभावशाली नहीं था। उसके बाद रहेगा भाई मिडफील्ड में साल अब्दुल समाद, प्रशांत, जिक्सन और एड्रियन लूना और वाजक्वेज रहेगा अप्रॉड में, साथ साथ जॉर्ज परेरा डैज। और फोर फोर टू के फॉर्मेशन में मेरे हिसाब से तो भाई यही बेस्ट है। वाजक्वेज और जॉर्ज डायज को आपको यूज करना ही पड़ेगा एज ए स्ट्राइकर, क्योंकि आपके पास दोनों का जो एबिलिटी है वो बहुत ही ज़्यादा काम आने वाला है। दोनों में तालमेल हमें दिखा था लास्ट मैच पे। एड्रियन लूना को और भी ज़्यादा सपोर्ट करना पड़ेगा, प्रशांत को और भी ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, जिक्सन को और भी ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, ताकि एड्रियन लूना यहाँ पर अच्छा कर जाए। और अगर वो अच्छा कर जाता है तो भाई यहाँ पर केरला ब्लास्टर्स एफसी के पास जीत आ सकता है। और इसके बाद चलिए हम दोनों टीमों के की खिलाड़ी के बारे में बात कर लेते हैं, कौन से खिलाड़ी की साबित होगा दोनों टीमों के लिए इस मैच पे। तो नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से दो खिलाड़ी बहुत ही वाइटल रहने वाला है। एक है भाई वीपी स्वेर, जिन्होंने लास्ट मैच पे अपना दमखम दिखा दिया था, तो कितना ज़्यादा अब ये भाई ज़रूरत है नॉर्थ यूनाइटेड एफसी को वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है। उन्होंने कमाल का परफॉर्मेंस डाला था, तो वीपी स्वेर एक बहुत ही बड़ा की खिलाड़ी साबित होगा नॉर्थ यूनाइटेड एफसी के लिए। साथ साथ देसन ब्राउन, उनको कम सेल्फिश होना पड़ेगा, सेल्फिश ना होकर अगर वो खेले तो टीम के लिए अच्छा रहेगा। तो देसन ब्राउन भी भाई एक बहुत ही बड़ा की खिलाड़ी होने जा रहा है इस मैच के लिए नॉर्थ यूनाइटेड एफसी की तरफ से। उसके बाद अगर मैं केरला ब्लास्टर एफसी की बात करूँ तो केरला ब्लास्टर एफसी के लिए साहल अब्दुल समद एक की खिलाड़ी रहेगा इस मैच में। उन्होंने लास्ट मैच पे स्कोर किया था, अपना एबिलिटी दिखाने की कोशिश कर रहा था। हालांकि अभी केपी राहुल मौजूद नहीं है, लेकिन भाई एड्रियन लूना के साथ एक अच्छा जोड़ी बनाकर यहाँ पर साहल अब्दुल समद अटैक कर सकता है। और दूसरा खिलाड़ी रहेगा भाई एड्रियन लूना। एड्रियन लूना भी इस मैच पे एक की खिलाड़ी रहेगा, क्योंकि साहल अब्दुल समद और एड्रियन लूना के बीच जो कॉम्बिनेशन हमें दिखा था वो इस मैच पे अगर और भी अच्छी तरीके से अच्छी अंडरस्टैंडिंग के साथ रहता है तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं यहाँ पर केरला ब्लास्टर एफसी का नया पार लग सकता है। और इसके बाद चलिए हम बात कर लेते हैं विनिंग चांसेस के बारे में। तो भाई विनिंग चांसेस प्रिडिक्ट करना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि दोनों टीमों को ही सेम टू सेम सिचुएशन में इस मैच पे खेलना पड़ेगा। दोनों के पास ही पहले मैच पे हार आया था और इस मैच पे दोनों ही एक अच्छा परफॉर्मेंस के साथ आगे जाना चाहेगा। तो अगर मुझे पिक करना ही है कि कौन विनर बनेगा तो मैं भाई यहाँ पर पिक कर रहा हूँ केरला ब्लास्टर एफसी को। केरला ब्लास्टर एफसी का जीतने का चांस रहेगा पचपन परसेंट, नॉर्थ यूनाइटेड एफसी का फोर्टी फाइव परसेंट, पैंतालीस परसेंट। आप लोग भी अपना परसेंटेज शेयर कीजिए कमेंट बॉक्स में। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। आपको बहुत बहुत शुक्रिया टाइम निकाल के इस वीडियो को देखने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कर दीजिए, अपने दोस्तों से इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि उनको भी इस तरह की इंपॉर्टेंट चीज़ों के बारे में पता चले। और आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दीजिए ताकि आपको फटाफट नोटिफिकेशन मिल जाए जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ।